ASSALAMU ALAIKUM प्यारे दोस्तों, अगर आपको भी ऐसा लगता है कि कोई भी चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं है और आपकी लाइफ में सारी चीज़ें वैसी नहीं हो रही है जैसा आप चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग पहले scientific method देखेंगे और उसके बाद Islamic method देखेंगे। एंड ये मेथड से आप अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने हाथों में ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं कि INSTAGRAM NOTIFICATION SYSTEM इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि अगर आप अपनी फ़ोटो INSTAGRAM पर पोस्ट करते हैं और अगर आपके फ्रेंड्स उस पर लाइक करते हैं तो INSTAGRAM एकदम आपको वह लाइक्स नहीं दिखाएगा, यानी आपको काफ़ी देर तक उस फ़ोटो पर ज़ीरो लाइक्स दिखेंगे। लेकिन जब उस फ़ोटो पर थोड़े ज़्यादा लाइक्स आ जाएंगे तब INSTAGRAM हमें नोटिफिकेशन सेंड करेगा। इससे होगा ये कि शुरू में फ़ोटो पोस्ट करने के बाद हम सोच रहे होंगे, यार अभी तक किसी ने भी लाइक नहीं किया है, क्या ये इतनी बुरी फ़ोटो थी, जिससे हमारे माइंड में एक नेगेटिव आउटकम की फीलिंग आएगी। और उसके बाद जब INSTAGRAM की नोटिफिकेशन आएगी कि हमारे फ़ोटो पर 50 लाइक्स आ चुके हैं, तो ये एक्सट्रीम पॉजिटिव फीलिंग होगी और हमारे ब्रेन में ज़्यादा डोपामिन रिलीज़ होगा और एक्सट्रीम नेगेटिव और पॉजिटिव इमोशनल फीलिंग से बहुत जल्दी हमारी हैबिट फॉर्म हो जाएगी और हम ज़्यादा एडिक्ट हो जाएंगे INSTAGRAM से। फेसबुक की यूज़र ग्रो करने के टीम के वाइस प्रेसिडेंट रहे चैमत फेलापेटिया कहते हैं कि कभी मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आता है कि हमने फेसबुक के एल्गोरिथम में ऐसी फीचर्स डालें जिससे डोपामिन रिलीज़ होते हैं, जिससे यूज़र फेसबुक के एडिक्ट बन चुके हैं और इसकी वजह से सोसाइटी बर्बाद हो रही है। और इन सब डोपामिन रिलीज़ फीचर की वजह से अगर हमारा फ़ोन हमसे थोड़ी देर के लिए भी गुम हो जाए तो हम पैनिक करने लगते हैं। और यह इसीलिए है क्योंकि हम रोज़ कम से कम 2 से 4 घंटा अपने फ़ोन में टाइप या स्वाइप अप करने में लगाते हैं। एक study से पता चला है कि ऑन एन एवरेज एक इंसान दिन में अपने फ़ोन को 2600 टाइम्स टच करता है। I mean really 2600 times. आपसे सबसे मैक्सिमम लोग ये सोच रहे होंगे कि यह सारी फेमस एप्लीकेशन जो फेसबुक, INSTAGRAM एक्सेट्रा इसके इंजीनियर्स सोचते क्या हैं प्रोग्रामिंग करते वक्त। तो एक इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट जो इन सब इंजीनियर को पता है वो है dopamine release using variable rewards. तो पहले हम समझते हैं कि डोपामिन होता क्या है। तो अगर सिंपल सी वर्ड में कहें तो डोपामिन एक हार्मोन है जो हमारी बॉडी रिलीज़ करती है जब हमें लगता है कि हमें कोई रिवॉर्ड मिलने वाला है। अगर हमें लग रहा है मुझे आइसक्रीम मिलने वाली है तो हमारी बॉडी डोपामिन रिलीज़ करेगी कि वाओ आज तो मुझे सैलरी मिलेगी, तो उसी वक्त हमारी बॉडी डोपामिन रिलीज़ करेगी। या फिर वाओ आज तो मैंने अपनी अच्छी फ़ोटो क्लिक कर ली है और ये फ़ोटो मैं INSTAGRAM पर पोस्ट करूँगा, उस फ़ोटो पर लाइक्स आएंगे, तो उस वक्त हमारी बॉडी डोपामिन रिलीज़ करेगी। अब इंजीनियर और साइकोलॉजिस्ट ये जानते हैं कि अगर हम फीचर इस तरीके से बनाएं जिससे यूज़र को अपनी ऐप खोलने से डोपामिन के शॉट मिले यानी अच्छा लगे, तो यूज़र उस एप्लीकेशन से एडिक्ट हो जाएगा। क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर के बारे में इंजीनियर और साइकोलॉजिस्ट को ज़्यादा पता तब चला जब उन्होंने बी एफ स्किनर के एक्सपेरिमेंट study किए थे। बी एफ स्किनर के मैक्सिमम एक्सपेरिमेंट पिजन और चूहे पर हुए थे और आज हम पहले वही एक्सपेरिमेंट देखेंगे कि हमारा ब्रेन भी चूहों से ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। बी एफ स्किनर का एक फेमस एक्सपेरिमेंट है जिनमें वो एक बॉक्स लेते हैं जिसमें एक लीवर लगा है जिसे प्रेस करने पर खाना निकलता है। इसके बाद स्किनर और बाकी साइंटिस्ट उसमें एक चूहा रख देते हैं जो काफ़ी दिन से भूखा था। वो बॉक्स में इधर-उधर घूमता है, उसे कुछ पता नहीं चलता और हर चीज़ को छेड़ता रहता है, लेकिन जैसे ही वह लीवर प्रेस करता है उसे खाना मिल जाता है। इस प्रोसेस को बार-बार रिपीट किया गया जिससे स्किनर उस चूहे में एक हैबिट बनाने में कामयाब हो गए। अब कभी भी वो चूहे उस बॉक्स में आएगा, वो आते ही लीवर को प्रेस करेगा। अब हम बोलेंगे यार ये तो चूहा है, इंसान तो समझदार है, लेकिन ये सारे सोशल एप्लीकेशन इसी ही फिलॉसफी को यूज़ करके डिज़ाइन किए गए हैं। जब भी INSTAGRAM की NOTIFICATION आएगी, समवन लाइक्ड your photo, हम NOTIFICATION पर क्लिक करेंगे, जैसे चूहा लीवर को प्रेस करता है। फिर हमें पता चलेगा उस दोस्त का नाम जिससे हमारी फ़ोटो लाइक की थी और हमारे ब्रेन में डोपामिन रिलीज़ होगा, जैसे चूहे के ब्रेन में डोपामिन रिलीज़ हुआ था जब उसे खाना मिला था। और फिर थोड़े टाइम के बाद हम भी ट्रेंड हो जाएंगे कि जब जब NOTIFICATION आएगा तो बिना NOTIFICATION खोले ही हमारे ब्रेन में डोपामिन रिलीज़ हो जाएगा और ये हैबिट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर आप सोच रहे हो वाओ, तो कोई बात नहीं, थोड़ा रुकिए। स्किनर का एक इसी तरीके का और एक्सपेरिमेंट था जिसमें उन्होंने वेरिएबल रिवॉर्ड सिस्टम के बारे में बताया था। स्किनर ने ये नोटिस किया था कि चूहा लीवर को और पागलों की तरह प्रेस करता रहेगा अगर उसका रिवॉर्ड वेरिएबल है, यानी कभी लीवर प्रेस करने पर उसे रिवॉर्ड दो और कभी ना दो। इससे चूहे के ब्रेन में डोपामिन क्रेविंग रिलीज़ होती है, जिसकी वजह से वो बहुत जल्द एक एडिक्ट हैबिट में कन्वर्ट हो जाती है। टेक्नोलॉजी कंपनीज इस एक्सपेरिमेंट के बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करते हैं। क्या आपने नोटिस किया है कि जब भी आप INSTAGRAM या फेसबुक पर स्क्रॉल कर रहे होते हो तो हर पोस्ट हमें मज़ेदार नहीं लगती, दो तीन पोस्ट इररिलेवेंट होती है, लेकिन फिर एक पोस्ट आएगी जो हमें अच्छी लगेगी और फिर हमारे ब्रेन में दोबारा से डोपामिन रिलीज हो जाएगा और ये infinite content and infinite craving dopamine shot की हमें इन एप्लीकेशन के नज़दीक और एडिक्टेड बना देगी। यही रीज़न है कि लॉटरी सिस्टम या ट्रेडिंग बहुत एडिक्टिव होती है, क्योंकि इन चीज़ों में वेरिएबल रिवॉर्ड है। लॉटरी में हम क्रेव करते हैं कि हम जीत जाएं, यानी डोपामिन की क्रेविंग, और एग्जैक्टली सेम ट्रेडर के माइंड में भी यही चल रहा होता है। एक्चुअली जो हमने पिछले दो एक्सपेरिमेंट की बात की थी, उन दो एक्सपेरिमेंट्स में चूहे को काफ़ी दिन तक भूखा रखा गया था, जिसकी वजह से उनमें कोई भी हैबिट डालना आसान था। लेकिन जिन चूहे का पेट भरा हुआ था उन्हें किसी चीज़ की हैबिट डालना मुश्किल था। इसके लिए बी एफ स्किनर ने कुछ ऐसा किया जो पिछले दो एक्सपेरिमेंट से ज़्यादा एडिक्टिव था। इसमें उन्होंने रिवॉर्ड की जगह पेन इंट्रोड्यूस किया, यानी नेगेटिव रीइंफोर्समेंट। अब इसमें हुआ ये कि बॉक्स के फ्लोर में इलेक्ट्रिक करंट था, जिसमें थोड़ा सा करंट कभी भी दिया जा सकता था और लीवर प्रेस करने के बाद वो करंट बंद हो जाता। जब तक उस बॉक्स के फ्लोर में करंट नहीं दिया गया तब तक उसे चूहे को ज़्यादा परवाह नहीं थी, लेकिन जैसे ही उसे करंट दिया गया वो फटाफट लीवर को प्रेस करने लगा और ये बहुत ही जल्दी हैबिट में कन्वर्ट हो गया। और अब ऑब्वियसली आप में से इंटेलिजेंट लोग ये सोचेंगे कि ह्यूमन में ये नेगेटिव इन्फोर्समेंट का कंसेप्ट कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें पे नहीं दी जा सकती, लेकिन हमारे ब्रेन में जानबूझकर थोड़ा सा स्ट्रेस किया जा सकता है, जिसे प्रोग्रामर इच कहते हैं, यानी खुजली। और ये हो सकता है मिस्ट्री क्रिएट करके, जैसे कि ज़्यादातर NOTIFICATION हमें INSTAGRAM में आती है, समवन लाइक्ड your photo, और ये समवन हमें तभी पता चलता है जब NOTIFICATION हम क्लिक करते हैं। वैसे ही एक दूसरी तरह की NOTIFICATION आती है, your friend mention you in a comment, यानी आपके दोस्त ने आपके बारे में कमेंट किया है। और अगेन हमारा ब्रेन इच करेगा, हल्का सा स्ट्रेस क्रिएट होगा कि क्या लिखा होगा इसने मेरे बारे में, क्या अच्छा लिखा है या बुरा लिखा है। और अगेन इसी की वजह से इन एप्लीकेशन की तरफ हम बहुत जल्दी एडिक्ट हो जाते हैं। तो जब हम समझ जाएं कि डोपामिन से addiction कैसे क्रिएट होता है, तो जब अब हम समझ गए हैं कि डोपामिन से addiction कैसे क्रिएट होता है, अब हम बात करते हैं कि हम इन हैबिट्स को कैसे छोड़ सकते हैं। तो उसके लिए हमें dopamine fasting करनी पड़ेगी, यानी डोपामिन का फास्ट रखना पड़ेगा। तो अब सवाल आता है कि dopamine fasting कैसी होगी। dopamine fasting एक तरीके के डिजिटल रेजिस्टेंस है, जिसमें हम कुछ समय के लिए खुद को social media, music, internet, gaming, social interaction, even unnecessary eating से रोकते हैं। तब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि इसका फ़ायदा क्या होगा। एक्चुअली खुद इन सब चीज़ों से रोकने का फ़ायदा यह है कि बार-बार जो इन सब एप्लीकेशन से हमारे ब्रेन में डोपामिन रिलीज़ होता है, वो ना हो जिसकी वजह से हमारे ब्रेन को रीसेट कर पाएँ और जो काम हमें पहले बोरिंग लगने लगा था वो भी इंटरेस्टिंग लगने लगे। dopamine detox के वक्त हम सिर्फ walking, cycling, swimming, book reading या एक्सरसाइज कर सकते हैं। ये सारी सिंपल चीज़ें कर सकते हैं जिसमें रिवॉर्ड कम हो और डोपामिन ब्रेन में कम रिलीज हो। बहुत से लोग इंटरनेट पर क्लेम करते हैं कि इससे उन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। मेडिटेशन या माइंडफुलनेस में भी यही कंसेप्ट को पढ़ाया जाता है। जब हम इन सब चीज़ों से थोड़ी देर के लिए दूर हो जाते हैं तो हम अपनी लाइफ को देख पाते हैं कि हम एक्चुअल में जा कौन से डायरेक्शन में रहे हैं। अपने इनर सेल्फ को हम समझ सकते हैं कि अगर हम dopamine fasting नहीं करते तो हम हमेशा रिएक्टिव स्टेज में ही होंगे। हमें भी इन चूहों की तरह, स्टिमुलस की तरह, और हम बिना सोचे समझे रिएक्ट करते रहेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने बी एफ स्किनर के थ्री एक्सपेरिमेंट देखे जिनसे या तो हमारे ब्रेन में डोपामिन रिलीज़ होता है या फिर डोपामिन की क्रेविंग होती है। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट ने स्किनर ने चूहे पर पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट की, सेकेंड एक्सपेरिमेंट में वेरिएबल रिवॉर्ड दिया एंड थर्ड एक्सपेरिमेंट में नेगेटिव रीइंफोर्समेंट था। इन एक्सपेरिमेंट के बाद हमने देखा डोपामिन शॉट के बारे में, जो हैबिट एप्लीकेशन ने हमारी ब्रेन में बनाई है, उसे छोड़ने के लिए हम dopamine fasting कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको कुछ इस्लामिक टिप्स बताऊंगा जिससे कि आप इजीली ये जितने भी आपकी बुरी हैबिट्स हैं ये सारी चीज़ आप छोड़ सकते हैं। तो अगर आप dopamine fasting की बात करें तो आप लोग एक्चुअल में रोज़ा रख सकते हैं। रोज़ा रखने से अपने अंदर बर्दाश्त करने की कुव्वत पैदा होती है। रोज़ा रखने से सवाब तो मिलेगा ही, साथ ही साथ आपकी dopamine fasting भी हो जाएगी, क्योंकि जब आप रोज़ा रखते हैं तो आप गुनाहों से भी बचते हैं और बहुत सारी चीज़ें जिससे आपका डोपामिन रिलीज़ होता है वो चीज़ नहीं होगी जब आप रोज़ा रखेंगे तो। तो वीक में एक दिन आप ज़रूर रोज़ा रखिए। एंड सेकेंड चीज़ है, आप सारे ऐप्स के NOTIFICATION को बंद कर दीजिए ताकि कुछ भी NOTIFICATION आपको ना मिले और जब तक एप्लीकेशन के अंदर आप ना जाएं तब तक आपको वो NOTIFICATION ना दिखे। थर्ड है, आप लोग अपने नफ्स पर काबू करिए। एक हदीस है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, the greatest jihad to battle your own soul to fight the evil within yourself. मतलब कि सबसे बेहतरीन जिहाद वो है जिसमें आप अपने अंदर की बुराइयों से लड़कर अपने नफ्स को पाक करते हो।
अल्लाह से दुआ है कि हम सभी को सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता करिए एंड हम सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता करें। तो दोस्तों, अगर आप ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरीके की अमेजिंग वीडियोस आप कभी भी मिस ना कर पाएँ। आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।